Hello friends, welcome back to my channel Chataka Rasoi में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ यम्मी एंड डिलीशियस मैदा की कचौड़ी बनाने की रेसिपी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपनी स्टफिंग बनाएंगे। इसके लिए मैंने उड़द की दाल को भिगो कर, अ, मिक्सर ग्राइंडर, ग्राइंडर में मोटा-मोटा पीस लिया है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। नमक, ये मैं ले रही हूँ सौंफ, सौंफ मैंने पिसी हुई ली है। अब हम डालेंगे इसमें गरम मसाला। गरम मसाला आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर। अब हमें इन सबको मिक्स करना है अच्छे से। मसालों को दाल में अच्छे से मिक्स करना है, फिर इन्हें, इन्हें हम भूनेंगे। अब हम एक पैन लेंगे और उसमें हल्का सा ऑयल ऐड करेंगे। बहुत थोड़ा ऑयल हमें लेना है। इसके साथ हम अपनी दाल को फ्राई करेंगे। अब हम इसमें अपनी दाल ऐड करेंगे। दाल को हमें अच्छे से फ्राई करना है और ब्राउन होने तक इसे भून लेना है, जिससे इसमें जितना भी मॉइस्चर होगा ना वो निकल जाएगा और फिर ये हमारी कचौड़ियों में भरने के बाद बाहर नहीं निकलेगी। ये देखिए, अच्छे से हमें इसे चलाकर भून लेना है। बस दाल हमारी तैयार है। ये देखिए, भुन चुकी है हमारी दाल। ये देखिए, बिल्कुल तैयार है हमारी दाल। अब हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे और अब हम अपना डो रेडी करेंगे। इसके लिए हम लेंगे मैदा। मैदा को छानकर यूज़ करना है। ये मैं ले रही हूँ मैदा, नमक, रिफाइंड ऑयल, आधा कप रिफाइंड ऑयल लेना है आपको। और अब एक बोल लेंगे, उसमें हम डालेंगे मैदा, नमक और इसे मिक्स करेंगे।
अच्छे से दोनों चीज़ें मिक्स करने के बाद अब हम इसमें रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे। रिफाइंड ऑयल डालकर इसे अच्छे से मिक्स करना है, जिससे कि ये पूरे आटे में मिक्स हो जाए। और मिक्स करने के बाद आप इसे हाथ से बाइंड करके देखिए, जैसे ही ये बाइंड होने लगता है, देखिए तो ये तैयार है बस। अब हम इसका डो रेडी करेंगे। पानी के साथ इसे गूँथेंगे और इसका डो हमें ऐसा लगाना है जैसे हम नॉर्मली अपने घर में पराठे बनाते हैं ना, और डो बिल्कुल पराठों जैसा डो रखना है इसका, ज़्यादा टाइट डो नहीं लगाना है। ये देखिए, अब हम इसे 10 मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। अब हम 10 मिनट के बाद इसके स्टफिंग फिल करके ऐसे गोल गोल पेड़े बना लेंगे। ये देखिए, स्टफिंग फिल करने के बाद ऐसे राउंड राउंड करके इसके हम पेड़े बना लेंगे। अब बस हम इन्हें बेलेंगे और हमें इन्हें थोड़ा मोटा बेलना होता है। मोटा बेलने से ही इसका टेक्सचर अच्छा आता है और ज़्यादा पतला नहीं। देखिए, इतना मोटा इसे आपको रखना है। अब बस यहाँ मैंने अपना ऑयल पहले ही हीट होने रख दिया था। अब हम इसमें अपनी कचौरियाँ डीप फ्राई करेंगे। इन्हें हमें बिल्कुल धीमी आंच पर फ्राई करना है, क्योंकि अगर हम तेज़ आंच पर इन्हें पकाएंगे तो ये जल्दी से पक जाएंगी और अंदर से ये कच्ची रह जाएंगी। इसलिए ध्यान रखिएगा कि इन्हें आप जब भी बनाएं धीमी आंच पर ही पकाएं। ये एक मेन टिप है इन कचौड़ियों को खस्ता बनाने का। अब कचौड़ियाँ हमारी फूल रही हैं, इन्हें हमें गोल्डन ब्राउन होने तक डीप फ्राई करना है। ये देखिए, कचौड़ियाँ हमारी गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। अब बस हम इन्हें निकालेंगे। ये देखिए, तैयार हैं हमारी खस्ता कचौड़ियाँ। अब बस आप भी अपने घर पर बनाइए, सबको खिलाइए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स, और बेल आइकॉन प्रेस करना भी मत भूलिएगा। Bye bye.